जय हिंद दोस्तों, आज हम आप सभी को इस वीडियो में बताने वाले हैं कि SSC GD की जो एक नई भर्ती निकल के आ रही है, अप्रॉक्स अगर हम बात करें तो यहीं पे साठ हज़ार के सम, समथिंग यहाँ पे पोस्ट आप सभी की रहने वाली है। अब सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह निकल के आ रही है कि इस भर्ती का एज लिमिट क्या रहने वाला है, और साथ ही ये बता दीजिए कि क्या वैकेंसी साठ हज़ार ही आएगी या इससे कम रहेगी या इससे ज़्यादा रहेगी, क्योंकि अप्रॉक्स वैकेंसी कोई नहीं बता रहा है, क्लियर कोई नहीं बता रहा है, सब केवल लगभग ही करके बता रहे हैं। इसके बारे में बात करेंगे, साथ ही एज के बारे में बताएंगे क्या आपको एज में छूट मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी, और एज आप सभी से कब से काउंट की जाएगी, इसके बारे में भी आज हम आप सभी को इस वीडियो में जानकारी देने वाले हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते बिना देरी किए हुए, उससे पहले अगर आप सभी चैनल पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन ऑल पर जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि सारी जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से ही हमेशा दी जाती है। चलिए मैं इसको ऊपर कर लेता हूँ और यहीं से मैं आप सभी को सारी जानकारी प्रोवाइड कराता हूँ। सबसे पहले मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि आप सभी का SSC GD की जो वैकेंसी है वो अप्रॉक्स यहां पे साठ हज़ार के समथिंग आपकी वैकेंसी रहने के उम्मीद है। हो सकता है जब इसका नोटिफिकेशन जारी किया जाए 24 नवंबर 2023 को, तब इस वैकेंसी को कम कर दिया जाए, मतलब साठ हज़ार ना करके तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, चालीस हज़ार या पचास हज़ार कर दिया जाए। लेकिन भर्ती फाइनल होते होते लास्ट तक करीब यहाँ पे समथिंग साठ हज़ार के आसपास वैकेंसी आपकी हो जानी है। इतनी वैकेंसी आती कहाँ से, ध्यान दीजिएगा, जितने भी पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं, जैसे बीएसएफ हो गया अपना, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे बात करें सीआरपीएफ हो गया, उसी के साथ बात करें यहाँ पर एसएसबी हो गया, ठीक है। तो इसी प्रकार से जितने भी फोर्सेस हैं, जितना भी पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं, उन सभी को मिलाकर, मैं अभी केवल तीन नाम लिखा हूँ, बाकी और भी हैं, सभी को मिलाकर यहाँ पे असम राइफल, आईटीबीपी, जितने भी फोर्सेस हैं सभी को मिलाकर, ठीक है, मैं लिख ही देता हूँ। देखिए सीआईएसएफ हो गया, ठीक है, उसके बाद देखो बीएसएफ हो गया, सीआरपीएफ हो गया, सीआईएसएफ हो गया, एसएसबी हो गया, सीआईएसएफ हो गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आईटीबीपी हो गया अपना, ठीक है, क्या हो गया, आईटीबीपी अपना हो गया, मतलब यहाँ पे हमने पाँच लिख दिया, ठीक है। अब यहाँ पर अपना एक हो गया एनसीबी, ध्यान दीजिएगा एनसीबी हो गया एक, ठीक है, एनसीबी। उसके बाद एक हो गया असम राइफल, क्या हो गया, असम राइफल, ठीक है, असम राइफल मान लीजिएगा इसे, ठीक है। उसके बाद एक हो गया अपना एसएसएफ, ठीक है। इतने पोस्टों पर वैकेंसी निकल के आती है, ठीक है, इतने पोस्टों पर वैकेंसी निकल के आती है SSC GD में। तो इन सभी के जीडी के पद आते हैं, ठीक है, ये तो जैसे मान लेते हैं आईटीबीपी है, बीएसएफ है, तो इन सभी फोर्सेस में जो जीडी की कमी होती है ना, जीडी की जनरल ड्यूटी जिसे बोलते हैं, उन सभी को मिलाकर SSC GD वैकेंसी निकालती है, ठीक है। तो जब इन सभी को मिलाकर, जैसे मान लो दस हज़ार यहाँ पे है, पाँच हज़ार यहाँ पे जीडी कमी है, यहाँ पे दो सौ, यहाँ पे पाँच हज़ार, सबको मिलाकर करीब यहाँ पे इसको साठ हज़ार वैकेंसी करीब यहाँ पे बनाया जा सकता है, और इतने पोस्टों पर आप सभी को भर्ती देखने को मिल सकता है। तो मैं आप सबको बस इतना ही कहना चाहता हूं कि अगर अभी तक आप तैयारी नहीं करें, तैयारी करना शुरू कर दीजिए। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे एज को लेकर, ठीक है।
कि एज आप सभी की लगभग कितनी रहने वाली है और कब से आप सभी की एज यहाँ पे काउंट की जाएगी। तो ध्यान से आप सभी वीडियो को देखिएगा। अगर हम एज की बात करें मेरे भाई तो यहाँ पर एज जो है करीब अगर 24 नवंबर 2023 से फॉर्म अप्लाई होता है तो आपकी जो एज है मेरे दोस्त वो यहाँ पर अगस्त एक आठ दो हज़ार तेईस से काउंट की जानी है, ठीक है। अगर ये अच्छी देखिए तो ये हो गया पहला चांस, ठीक है, मतलब कि 1 अगस्त 2023 से आप सभी की एज यहाँ पे काउंट की जा सकती है अगर भर्ती यहाँ पे 24 नवंबर से अप्लाई शुरू हो जाता है तो। और यहाँ पे 101% चांस है कि 24 नवंबर से ही फॉर्म अप्लाई होगा, क्योंकि एग्जाम डेट एसएससी ने जारी कर दिया है कि 20 फरवरी से लेकर 12 मार्च तक एग्जाम होगा। जब एग्जाम डेट आ चुका है तो 24 नवंबर से अप्लाई 101% यहाँ पे फिक्स हो ही गया है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर जब इतने से एज आपकी काउंट होगी तो एज आपकी लगभग कितनी मांगी जाएगी, क्या एज में छूट मिलेगी। तो मेरे भाई आपको बता दें अभी तक जो यहाँ पे प्रावधान निकल के आया है वो यही निकल के आया है कि अगर आपकी एज अगर आपकी एज यहाँ पे 18 साल से लेकर 18 साल से लेकर 28 साल के बीच में है तो आप सभी यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आप मेरी बात को आप सभी समझे नहीं होंगे, लेकिन मैं आपको समझाना चाहता हूँ, ध्यान दीजिएगा। अगर आप यहाँ पर बताता हूँ आप सभी को, अगर आप यहाँ पे जर्नल हैं, क्या है, अगर आप जर्नल हैं तो आपकी एज यहाँ पे 18 से लेके 23 साल के बीच में होनी चाहिए। अगर आप यहाँ पर ओबीसी हैं, ध्यान दीजिएगा, अगर आप ओबीसी हैं तो आपकी एज यहाँ पे 18 साल से लेकर 25 नहीं मेरे दोस्त 26 साल, 26 साल के बीच में तो आप सभी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। या आप सभी एससी हैं या फिर आप सभी एसटी से बिलोंग करते हैं तो आपकी यहाँ पे जो एज है वो 18 साल से लेकर 28 साल तक आप फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे, ठीक है। लेकिन ये सारी बातें हो गई। अब यहाँ पर बात ये निकल के आती है, अगर यहाँ पे एज में हमको दो साल की छूट मिल जाती है तो क्या होगा, ध्यान दीजिएगा। अगर एज में आप सभी को दो साल की छूट मिल जाती है तो क्या होगा, ध्यान दीजिएगा।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप सभी तैयारी कर रहे हैं SSC GD Constable 2023 की नई भर्ती की, तो आप सबके लिए बेस्ट बुक निकल के आ चुकी है जो कि चक्षु पब्लिकेशन की रहने वाली है। यह बुक आपकी तैयारी को और ज़्यादा मजबूत बना सकती है, क्योंकि आप सभी को इस बुक में अट्ठाईस प्लस बहुविकल्पीय प्रश्न मिलने वाले हैं। पाँच शॉर्ट पेपर आपको दिया जाएगा 2023 से लेकर 2021 तक का। 100% आपके सिलेबस पर यह बुक आधारित है। और आप सभी को बता दें यहाँ पे जितने भी सिलेबस हैं इस बुक में काफ़ी सरल तरीके समझाए गए हैं, चाहे आपका रीजनिंग हो, सामान्य ज्ञान, मैथ या फिर Hindi या English, सभी कुछ काफ़ी विस्तार समझाया गया है और आपके पैटर्न पर यह बुक आधारित है। अगर आप सभी इस बुक को परचेस करते हैं, साथ ही में आप सभी को स्टडी गाइड मिलने वाला है, जिससे आप सभी अपनी तैयारी को दोगुनी मजबूत कर सकते हैं। अगर आप सभी इस बुक को ऑनलाइन माध्यम से परचेस करना चाहते हैं तो वीडियो के DESCRIPTION में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप सभी इस बुक को परचेस कर सकते हैं या फिर अपने मार्केट से भी ऑफलाइन माध्यम से परचेस कर सकते हैं।
तो मेरे दोस्त छूट ऐसे नहीं मिलती, छूट मिलती है एमएचए की तरफ से। जब एमएचए की तरफ से कोई रीज़न होगा तब आप सबको एज में छूट दी जाएगी। पिछली बार एज में छूट मिली थी, उसमें बहुत बड़ा रीज़न था कोविड नाइन्टीन, और कोविड नाइन्टीन के चक्कर में बहुत सारे भाइयों ने भर्ती देखने मतलब भर्ती से वंचित रह गए, भर्ती नहीं देख पाए। इस कारण से एमएचए की तरफ से यहाँ पे दबाव पड़ा एमएचए को, तो उन्होंने यहाँ पे छूट दे दी एज में। लेकिन अब की बार आपके पास कोई भी ठोस एविडेंस ना होने के कारण एज में छूट मिलना बहुत ही मुश्किल है। लेकिन हम इतना कह सकते हैं कि आपकी जो जिस प्रकार से पहले एज थी उसी प्रकार से रहने वाली है, अट्ठारह से तेईस साल, अठारह से छब्बीस साल, अठारह से अट्ठाईस साल तक। तो आप सभी इसी क्राइटेरिया के अंदर में आके भर्ती को देख सकते हैं। जैसे ही आप सभी यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो आप सभी को बता दें कि एक महीना कम से कम यहाँ पे फॉर्म अप्लाई होगा, उसके बाद आप सभी का फॉर्म स्टेटस चेक होगा, फिर आपका एग्जाम होगा, एग्जाम के बाद आपका फिजिकल होगा, फिजिकल के बाद आपका मेडिकल होगा, फिर आप सभी को एक फाइनल कट ऑफ के आधार पर सिलेक्शन दे दिया जाएगा। ये सिलेक्शन प्रोसेस रहता है यहाँ पर, ठीक है। बाकी जानकारी अगर आपको चाहिए तो आप सभी कमेंट कर सकते हैं। सिलेबस बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दी है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो DESCRIPTION में लिंक दे दूंगा, आप सभी जाकर देख लीजिएगा। हमारे टेलीग्राम चैनल से अगर अभी तक आप सभी नहीं जुड़े हैं तो आप सभी जुड़ जाइए, DESCRIPTION में लिंक उसका भी दिया गया है। और एमएचए की तरफ से जब यहाँ पे कोई भी आ, कुछ प्रस्ताव निकल के आता है या फिर कोई जानकारी निकल के आती है, मैं आप सबके लिए सबसे पहले वीडियो बनाऊंगा, ताकि आपको एज में छूट को लेकर जो आपके अंदर यहाँ पे परेशानी चल रही है वो यहाँ पे पूरी होनी चाहिए। क्योंकि बता दें मेरे दोस्त, जिस सिरते से भर्ती लगातार आ रही है, 2023 की आई, 2024 की आ रही है, अगर कोविड नाइन्टीन ना आया होता तो यहाँ पर दो हज़ार बीस का आता, दो हज़ार इक्कीस का आता, तो इस प्रकार से आप सभी इस भर्ती में भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते थे। ये एक ठोस एविडेंस है, लेकिन उसको बहुत ज़्यादा ठोस नहीं मान सकते हैं, जिससे यहाँ पे एमएचए क्या है कि वो बात नहीं मानेगा। इसलिए यहाँ पर मेरे भाई कि आपकी एज में छूट जो है वो यहाँ पे नहीं मिल सकती, लेकिन ये क्लियर भी नहीं है, पूरी तरीके से नहीं मिलेगी, मिल भी सकती है, तो इसको लेकर आप परेशान मत होइए। अगर आपकी एज यहाँ पे छः महीने से ज़्यादा है, मतलब करीब छः माह आप सभी का एज जो है वो है एक्स्ट्रा, तो आप सभी तैयारी करिएगा, हो सकता है आपको छः महीने एक साल की छूट एज में दी जाए, ठीक है। ये सारी चीज़ें थी जो कि आप सबको बता देता, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, मैंने सारी चीज़ें आपको बता दी है। अब एग्जाम के बारे में बात कर ले तो एग्जाम सिलेबस मैंने वीडियो बना ही दिया, आप सभी देख लीजिएगा। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सारी जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से ही हमेशा दी जाती है। आप सभी देख सकते हैं किस प्रकार से मैंने आप सबको यहाँ पे एक एक चीज़ें समझाई है ताकि आपको किसी प्रकार की दिक्कत ना हो, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक शानदार अपडेट साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।